Hey guys, welcome back my YouTube channel. दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बोला था और फिर से दोबारा बोल रहा हूँ कि अगर आप बहुत ज़्यादा अच्छे स्टूडेंट नहीं हैं, अगर आप एवरेज स्टूडेंट हैं, तो रेलवे में अगर आपको कोई भी पोस्ट मिल रहा है तो आप ज्वाइन कर लें, चाहे वो ग्रुप डी हो, ग्रुप सी हो। ग्रुप सी में तो बहुत सारी पोस्ट आती है, लेकिन पर्सनली अगर आप ग्रुप डी में भी एंटर कर सकते हैं तो ये मत सोचिए कि ये ग्रुप डी है, मैं इसमें जॉब नहीं करूँगा, बहुत छोटा लेवल का जॉब है, बहुत कम सैलरी है, बहुत ज़्यादा मेहनत है, ये मत सोचिए। क्योंकि अगर आप रेलवे में एक बार एंटर कर जाते हैं ना, तो आपके प्रमोशन का बहुत तगड़े इंतजाम करके रखी है रेलवे। आपको ये हो सकता है कि अभी आने के साथ तुरंत आपको ये मौका नहीं मिले, लेकिन मौका मिलेगा। हालांकि 2019 ग्रुप डी वाले का तो लॉटरी लग चुका है, यही समझिए, और जिन्होंने आईटीआई करके रखा है उनका तो सच में लॉटरी लग गया। इतनी तगड़ी व्यवस्था, इतनी तगड़ी रिक्रूटमेंट, इतनी तगड़ी वैकेंसीज दोबारा नहीं मिल सकता, या मिलेगा भी तो इतना जल्दी नहीं मिल सकता है कि अभी आपने रेलवे ग्रुप डी ज्वाइन किया और आपके पास इतनी वैकेंसी पड़ी हुई है। ऐसा मौका नहीं मिलता है सबों को, मौका मिलता है लेकिन ऐसा मौका तुरंत में नहीं मिलता है। तो अभी साउथ ईस्टर्न रेलवे, माफ़ कीजिएगा, ईस्टर्न रेलवे कोलकाता से अभी ALP की वैकेंसी आई हुई है, डिपार्टमेंटल वैकेंसी और ओपन कैटेगरी दोनों की वैकेंसी आई हुई है। तो चलिए आइए कंपेरिजन करते हैं कि किस में ज़्यादा वैकेंसी है और इससे किसको फ़ायदा होने वाला है। मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं, अगर ये वैकेंसी ALP की आ रही है किसी भी जोन में, किसी भी बोर्ड में या किसी भी डिवीज़न में, उससे फ़ायदा ज़्यादा होगा ग्रुप डी वाले कैंडिडेट को, जो नया कैंडिडेट अभी आने वाले हैं, या फिर अगर नए वैकेंसी में देरी होती है तो जो अभी वेटिंग में कैंडिडेट हैं उनको ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। लेकिन ये फ़ायदा ग्रुप डी वाले कैंडिडेट को ही होगा, क्योंकि लेवल टू का पोस्ट है, आपको पता है ये, और लेवल टू में सिर्फ लेवल वन और लेवल टू वाले ही आदमी जा सकते हैं डिपार्टमेंटल एग्जाम में, थ्री फोर फाइव सिक्स वाले नहीं जा सकते हैं। और लेवल वन आपको पता है ग्रुप डी ही एकमात्र पोस्ट है लेवल वन में। अगर वो लेवल वन वाले लेवल टू में जाते हैं और लेवल वन वाले ही लेवल टू में जाते हैं, टू वाले तो टू में जाते ही नहीं है, पाँच दस परसेंट कोई गए तो गए, क्योंकि ALP में बहुत ज़्यादा सैलरी होती है, इस वजह से नब्बे परसेंट लेवल वन वाले ही जाते हैं। तो ग्रुप डी की पोस्ट खाली होगी और इससे डायरेक्ट फ़ायदा ओपन कैटेगरी को मिलेगा अगर अक्टूबर नवंबर में वैकेंसी आ जाती है तो। ग्रुप डी में ज़्यादा वैकेंसीज़ के आसार बन रहे हैं। तो चलिए आइए एक बार कंपेरिजन करते हैं ओपन कैटेगरी और डिपार्टमेंटल कोटा में कुल कितनी वैकेंसी आई है और डिपार्टमेंटल कोटा में ज़्यादा वैकेंसी क्यों आई है, जबकि आपको पता है कि 50 परसेंट डिपार्टमेंटल कोटा इस बार कर दिया गया है, 25 से बढ़ाकर 50, फिर भी डिपार्टमेंटल में ज़्यादा वैकेंसी है और ओपन कैटेगरी में कम वैकेंसी है। आपको मैं ये प्रूफ के साथ दे सकता हूँ। इससे लॉटरी तो ग्रुप डी वाले का ही लगा है, इतना ज़्यादा वैकेंसी और इतना कम कैंडिडेट। आपको पता है कि क्योंकि ओपन कैटेगरी से तो कम ही कैंडिडेट रहेंगे कभी भी डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम में, चाहे वो कितनी भी वैकेंसीज आ जाए। ओपन कैटेगरी में कम वैकेंसी है और डिपार्टमेंटल में ज़्यादा वैकेंसी है। तो चलिए आइए एक बार कंपेरिजन हम लोग करते हैं। यहाँ आप देखेंगे, मैं ये ओपन कैटेगरी का अभी लिस्ट निकाला हूँ। जब आप यहाँ बात करेंगे तो कोलकाता में आरआरबी कोलकाता ईस्टर्न रेलवे, यहाँ देखिए दो सौ चौवन पोस्ट है। और ये साउथ ईस्टर्न रेलवे है जिसको हम लोग रांची बोर्ड बोलते हैं, तो हम लोग इसको काउंट नहीं करेंगे क्योंकि साउथ ईस्टर्न रेलवे से अलग से वैकेंसीज आई हुई है डिपार्टमेंटल एग्जाम के लिए। और मैं आरआरबी मालदा ईस्टर्न रेलवे का इसलिए इसमें ऐड कर रहा हूँ क्योंकि ग्रुप डी वाला जो पोस्ट आता है उसमें मालदा कोलकाते वाले में ही आता है, इसीलिए जो ईस्टर्न रेलवे कोलकाता से डिपार्टमेंटल एग्जाम हो रहा है उसमें मालदा एक डिवीज़न है, उसका भी वैकेंसीज इसमें ऐड किया गया है डिपार्टमेंट डिपार्टमेंटल में, इसीलिए मैं इसको ऐड करके आपको बताता हूँ। दो सौ चौवन है ईस्टर्न रेलवे में और मालदा ईस्टर्न में है एक सौ इकसठ और मालदा साउथ ईस्टर्न में है छप्पन। अगर आप ये दो सौ चौवन प्लस एक सौ इकसठ प्लस छप्पन अगर सबको ऐड करेंगे आपको तो वन सेवन फोर चार सौ इकहत्तर वैकेंसी होती है ओपन कैटेगरी में टोटल से। अगर मैं मालदा और ईस्टर्न रेलवे दोनों की बात करूँ तो। चलिए आप देखते हैं कि डिपार्टमेंटल वैकेंसी जो आया है उसमें कितनी वैकेंसी आई हुई है डिपार्टमेंटल कोटा से, उस पर बात करते हैं हम लोग। आज तेईस मई है, मैं आपको बता दूं, और ये जो वैकेंसी आई हुई है बाईस मई का है, यहाँ देख सकते हैं बाईस पाँच दो हज़ार चौबीस का है। और इधर आप देखिए ईस्टर्न रेलवे सेवनटीन, यहाँ सारा कुछ दिया गया है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, Netaji Subhash board, Fairlie Place, Kolkata. और इधर आप देखेंगे C B T L D C, ये डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम है। यहाँ आप देखिए पचास परसेंट कोटा ALP के लिए जो लेवल टू है, यहाँ सारा डिटेल दिया गया है। और जब आप वैकेंसी पर नज़र डालेंगे तो यहाँ आप देखिए इसमें कोलकाता में टोटल से चार डिवीज़न है, हावड़ा, सियालदा, हावड़ा, सियालदा, आसनसा, आसनसोल और मालदा टाउन। आप हावड़ा में देखिए छः सौ पैंसठ पोस्ट है टोटल से, यू आर चार सौ चौंसठ, एस सी एक सौ आठ, एस टी तिरानवे। और आप ये कौन सा बोर्ड है, सियालदा, सियालदा में डिवीज़न है ये एक सौ पाँच यू आर, छियासठ एस सी, पैंतालीस एस टी, टोटल दो सौ सोलह। आसनसोल में देखेंगे आप चौंसठ यू आर, तिरपन एस सी, छब्बीस एस टी और एक सौ तैंतालीस टोटल। मालदा टाउन में एक सौ पैंसठ यू आर, बावन एस सी, एस टी सोलह और टोटल दो सौ तैंतीस। अगर मैं इन चारों डिवीज़न का ऐड करूं टोटल पोस्ट तो सिर्फ आप यहाँ चार सौ इकहत्तर हुआ था टोटल से ओपन कैटेगरी में, अगर मैं आ, मालदा और कोलकाता दोनों का वैकेंसी ऐड कर रहा था तो यहाँ आप देखेंगे सिर्फ हावड़ा डिवीज़न में छः सौ पैंसठ पोस्ट है, सिर्फ एक डिवीज़न में, और ये तीन डिवीज़न जो है ये अलग है। आप यहाँ देखिए सिर्फ हावड़ा डिवीज़न में पचास परसेंट ही डिपार्टमेंटल कोटा के तहत छः सौ पैंसठ वैकेंसी दिया गया है और ओपन कैटेगरी से टोटल वैकेंसी चार सौ इकहत्तर है। तो किसको फ़ायदा होगा ये आप खुद से डिसाइड कर लीजिए। जो रेलवे ग्रुप डी 2019 में आए हैं उनकी लॉटरी सी लग चुकी है, आप इस बात को मान लीजिए, और ऐसा मौका बार बार नहीं मिलेगा। तो चलिए फिर भी हम ऐड करके देखते हैं कि आखिर टोटल कितनी वैकेंसीज आई हुई है। अगर आप चारों डिवीज़न का ऐड करेंगे छः सौ पैंसठ, दो सौ सोलह, एक सौ तैंतालीस, दो सौ तैंतीस, अगर आप सबको ऐड करेंगे छः पाँच ग्यारह तीन चौदह तीन सत्रह सात पाँच चौदह नौ दो एक, बारह सौ संतावन पोस्ट है टोटल से। बारह सौ संतावन आपका आ रहा है डिपार्टमेंटल कोटा से और ओपन कैटेगरी से आपका आ रहा है चार सौ इकहत्तर पोस्ट। आप खुद से डिसाइड कर लीजिए कि रेलवे आखिर चाहती क्या है, और इतनी ज़्यादा वैकेंसी डिपार्टमेंटल कोटा में अगर आ रही है तो ओपन कैटेगरी में इतनी कम वैकेंसी क्यों है। गवर्नमेंट जैसा कि इतना हल्ला किया गया, इतना आंदोलन किया गया, ट्वीट किया गया, फिर भी ओपन कैटेगरी में वैकेंसी नहीं बढ़ा, वहीं आपका डिपार्टमेंटल कोटा में इतनी ज़्यादा वैकेंसी दी जा रही है क्यों? सरकार आखिर चाहती क्यों है और डिपार्टमेंटल कोटा में इतना ज़्यादा वैकेंसी आता क्यों है? मैं आपको ये पहले भी बता चुका हूँ। और यहाँ आप देखेंगे यहाँ सारा चीज़ दिया गया है, date of publication of notification कब, ये ये जो जो सब भी है आप अपना सारा डिटेल डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा, क्योंकि अगर मैं आपको सारा चीज़ बताने लगा तो बहुत टाइम हो जाएगा। और यहाँ आप देखेंगे एज में बयालीस साल है यूआर का, एस सी एस टी में सैंतालीस साल, और मेडिकल स्टैंडर्ड इसमें ए वन है। अगर किसी की आँख ख़राब है तो वो अपना समय व्यर्थ ना करे ALP के लिए, क्योंकि आँख की टेस्ट इसमें बहुत ही तगड़ी होती है। इधर कौन कौन फॉर्म भर सकता है ये सारा डिटेल गया दिया गया है, आप नोटिफिकेशन डाउनलोड करके फॉर्म फिलअप कर लीजिए। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।